आज का सुन्सकार ज्याता बर्ष्टा भाव ज्याता बर्ष्टा हमारे भीतर विराजमान मून सरुप का शुब आत्मा चेपन सरुप बगवान का गुन है और वह मात्र जानने वाला देखने वाला है उसकी केवल प्रजिन से वह द्रष्टा है हम खुली आखों से जो सारी दुनिया को देखते हैं वह द्रष्टे किस से देखते हैं वह द्रष्टा के दोरा देखती है जो द्रष्टी है प्रकाश है कि वह सोब पर्पकाश है, वह है तो दृस्टी बिलती है वो नहीं है तो अमारा सरी बैड बोलता नहीं है वो कोई भी प्रवक्ति मनवचन कायागी नहीं करता है उसको जला दिया जाता है इसलिए ज्याता दश्टा बनने का अर्थ यह है कि आप इस जीवन को दो भामों में बाटो यह तो अमारा उदे और प्रावब्ब है वो मनवचन काया, मनवचन काया तता उससे जुड़ी हुई हर अवस्ता मात्र पुद्रती रचना है उसको पुद्रती रचना मानो उसके साथ अन्याकार मत हो उसके साथ मत जुड़ो उसको समधन हो जाओ इसको जो है, यो सुधारने का प्रयास मत करो, इसको तो मात्र देखना और जानना है, जो की हमारा द्रश्टा जानता है, देखता है, जब हम ज्याता द्रश्टा बनते हैं, तो हम करता भाव, माली की भाव सरंडर हो जाता है, हम वही आत्मा से अंतर आत्मा बन जाते हैं, हमा जोई अ करता निमित निर्दोष और जो शुद आत्मा ये चारों का टेक्ट है, ये चारों साथ में आ जाते हैं, अ करता बनने के बाद में, जैसे चंडाल चौपडी में चारों में से एक आया, तो कोई मान माया लोग चारों आ जाते हैं, ये दोनों ये दूसरे की विप्रि हम जो है ज्याता द्रस्टा बनने के लिए विज्ञान करना, शरी उलग है, मैं अलग हूँ, शरी जड़ है और मैं तो चेतन हूँ, ये जो हमारा विज्ञान ये ज्याता द्रस्टा है.